स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंच सूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी, ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है, सीएम ने जारी की गोधन न्याय योजना की पाँच दशमलव सैंतीस करोड़ की राशि। जी हाँ दीदी, गोठानों में महिला समूहों को मिलेगी ट्रेनिंग। सीएम ने जारी कर दिया है पाँच दशमलव सैंतीस करोड़ रुपए की राशि। गुरुवार को गोधन न्याय योजना के तहत पशुपालक ग्रामीणों, गोठानों से जुड़ी महिला समूहों और गोठन समितियों को पाँच करोड़ सैंतीस लाख रुपए की राशि ऑनलाइन जारी की। इसमें बीते एक पखवाड़े एक पखवाड़े में क्रय गोबर के एवज में दो करोड़ अठहत्तर लाख रुपए, गोठन समितियों को एक करोड़ सत्तर लाख और महिला समूहों को नवासी लाख रुपए की लाभांश राशि शामिल है। गोबर खरीदी के एवज में राज्य के गोपालकों को एक सौ उन्नीस दशमलव इकतालीस करोड़ रुपए का भुगतान हो चुका है। गोठन समितियों को अब तक चौवालीस दशमलव तिरालीस करोड़ तथा महिला स्वयं सहायता समूहों अट्ठाईस दशमलव अट्ठासी करोड़ रुपए लाभांश के रूप में दी जा चुकी है। इस दौरान मुख्यमंत्री ने कहा, गोधन न्याय योजना को हम मिशन मोड में संचालित कर रहे हैं ताकि इसके जरिए गोठानों में महिला स्वयं सहायता समूहों के माध्यम से मार्केट की डिमांड के आधार पर प्रोडक्ट तैयार है और उसकी मार्केटिंग से समूह को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ हो। उन्होंने गोठानों में रूरल इंडस्ट्रियल पार्क की स्थापना कार्य में तेजी लाने व महिला स्वयं सहायता समूहों को मार्केट की डिमांड के अनुसार उत्पादन तैयार करने की ट्रेनिंग देने की बात कही।
इस दौरान मंत्री रविंद्र चौबे सहित अन्य वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। गोठानों में सात लाख कुंटल से ज़्यादा पैरादान। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने गोठानों में गौ माता के चारे की व्यवस्था के लिए पैरादान करने वाले राज्य के किसान भाइयों को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। उन्होंने बताया, राज्य के किसानों ने अभी तक सात लाख बत्तीस हजार आठ सौ छियासी कुंटल पैरा का दान गोठान में गौ माता के चारे के लिए किया है। बता दें दीदी कि मुख्यमंत्री ने राज्य के किसानों से बीते दिनों गोठानों को पैरादान करने और खेतों में पराली न जलाने की अपील की थी। उन्होंने किसानों के नाम जारी अपील में कहा था कि पशुधन के लिए गोठानों में सूखे चारे का पर्याप्त प्रबंध हो सके, इसके लिए धान की कटाई के बाद खेतों में पैरा को जलाने के बजाय अपने गांव की गोठन समिति को पैरादान कर दें। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। महिला स्वयं सहायता समूह के माध्यम से होगी मार्केट की डिमांड के आधार पर प्रोजेक्ट तैयार है। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। जाते जाते एक बार फिर करना चाहूँगी दीदी, अगर अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। धन्यवाद। जय आजीविका।